Do char hona का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Do char hona एक मुहावरा है और इसका कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि किसी चीज़ से मुकाबला होना या किसी चीज़ से आमना सामना होना या किसी चीज़ का सामने आ जाना या मिलना या किसी मुसीबत से सामना होना को हम do char hona कहते हैं। यानी कि जैसे आप ये कहें कि उसे हर रोज़ एक नई समस्या से do char hona पड़ता है, तो इसका मतलब कि उसे हर रोज़ एक नई समस्या का सामना करना पड़ता है। या फिर आप ये कह सकते हैं, एक पुरुष कभी नहीं समझ सकता कि एक औरत को किन किन निगाहों से do char hona पड़ता है। तो इसका मतलब ये है कि एक जो पुरुष है वो इस बात को कभी फील नहीं कर सकता कि जो महिलाएं होती हैं उनको कैसे कैसी नज़रों का सामना करना पड़ता है। तो इस तरीके से हम do char hona का मतलब समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।